BMS Academy में आपका स्वागत है जैसे WordPress में आपने पोस्ट को बनाने के बारे में सीखा वैसी आज हम Pages को बनाने के बारे में सीखने वाले हैं WordPress में पोस्ट को बनाने के लिए आपको Post Section में जाकर Hover करना पड़ता होगा and then Add New और आप चाहें तो New पर जाके भी Post को Create कर सकते थे WordPress के अंदर एक नया पेज आड़ करने के लिए आपको Pages section पर Hover करना है and then आप यहां से Add New करके नए पेज को Create कर सकते हैं Otherwise टॉप बार में टूल बार जो की WordPress का दिया गया इसमें New option पर अगर आप Hover करते हैं इस option में जाकर भी आप पेज पर क्लिक करके एक नए पेज को Create कर सकते हैं मैं यहां से क्लिक करके एक नए पेज क्रेट कर देता हूं नए पेज को Create करने के लिए आपका जो इंटरफेस कुछ इस तरह से दिखने वाला है इस इंटरफेस के अंदर आपको background में कुछ color add-on मिलने वाला है जो कि आपके dashboard में white हो सकता है essentially क्योंकि मेरे पास यहां पर 2020 नाम की एक theme activated है और 2020 theme की यह facility है कि वो background में आपको इस तरह का कुछ color setup देता है मेरे पास यह जो theme available है यह इस नाम से है 2020 2020 जो की wordpress की default theme है और यह year-wise update होती रहती है पेजी section में जब आप interface को check out करते है तो आपको कुछ इस तरह का interface देखने को मिलता है जिस पर आप starting पर एक नया title दे सकते है my home मैं आपर my home के नाम से title देना चाहता हूँ और description के तौर पर आप यहाँ पर जब simply click करते है तो एक नया block already created है इसके अंदर आप अपनी data को paste कर सकते है मैं यहाँ से sample data pick कर लेता हूँ मेरे पास यहाँ पर extension है sample data के लिए copy करके यहाँ से इस data को paste up करता हूँ इस तरह से बाग्य कुछ data को भी मैं इसे heading में convert कर देता हूँ heading 3 में तो इस तरह से आपका जो interface रहता है वो इस तरह से देखने को मिलता है जब आप कोई भी नई post create करते हैं तो document section में आपको same ऐसे ही options मिलते हैं status and visibility, feature image, discussion, page attributes जो page attributes का section है यह post के section से काफी अलग है post के अंदर इस section के जगह आपको categories और tags नाम से option दिखता है जहाँ पर आप उस particular post को categorize कर सकते हैं और उसमें tags fill up कर सकते हैं और pages के section में आप यहाँ पर page attributes देख रहे हैं कि उस page को आप wordpress के अंदर किस template के तौर पर दिखाना जाते हैं इसे हम आगे के कुछ lectures में cover करने वाले हैं एंदर उसके बाद हमारे पास parent page यहाँ पर option देख रहे हैं यह relationship तोर पर है जैसा कि मैंने वीडियो में आपको बताया है कि एक page का दूसरे page से parent और child का relationship रहता है तो इस तरह से आप यहाँ पर उस relation को setup कर सकते हैं आप मेरे पास दो page available हैं अगर आप इस particular page को इन में से किसी page का child page बनाना चाहते हैं तो उन में से इस पर click करेंगे तो sample page का जो child page वो यह वाला बनने वाला है अगर travel agency पर click करते है travel agency का child पर यह बनने वाला है in one word अगर मैं कहना चाहूं तो यहां से आप इस particular page का parent page select कर सकते हैं तो यह options आपके सामने visible हैं और order के इस section में आप पूरे की पूरी page की hierarchy hierarchy बना सकते है step by step आप उस pages को numbering देके यह देख सकते हैं कि आपने कौन सा page पहले बनाया है कौन सा बाद में लेकिन इसे आपको manually setup करना पड़ेगा इंदर उसके बाद आप particular block पर अगर focus करते हैं तो document से automatically block section में divert हो जाता है आपको sample के तोर पर दिखाता हूं document select करता हूं जैसा ही मैं block select करता हूं वैसे ही मेरे पास यहां पर block section available होना शुरू हो जाता है यहां particular block की आप information को text related settings को और बाकी की settings को अभी हम आगे की videos में देखने वाले हैं यह चीज़े आपको इसमें देखने को मिलती है सबसे top पर जैसा कि आपने post के section में देखा कि आपको यहां से toolbar देखता है जो कि as it is page या post जोनों में combined है और यहां पर तीन options, save draft के नाम से, preview के नाम से, publish के नाम से यह as it is post के section के तरह divided है जैसा कि हमने post के section में check out किया था तो almost इसमें सभी चीज़ें post regarding है लेकिन जो pages हैं वो किस तरह से post से अलग है ऐसा हम previous video में देख चुके हैं अब आप अपने page को title दे सकते हैं sample उसके link को अगर edit करना है तो आपको उस particular title पर click करना है यहां से आप link देख रहे हैं और permalink के बिलकुल सामने आप एक edit option देख रहे हैं इस edit option पर click करके आप उससे manually जो link है वो दे सकते हैं तो इस तरह से अगर में manual link देना चाहता हूँ और save करता हूँ तो मेरा manual link को जिस तरह से तियार होने वाला है and description को भी आप check out करें description को अपने हिसाब से रखने के बाद आप इसे document setting में जाकर अगर schedule करना चाहते हैं पूरी की पूरे page को तो आप उसे भी कर सकते हैं ऐसा आप post के case में भी देख चुके थे कि अगर आप उस post को schedule करना चाहते हैं तो उसे भी कर सकते हैं और वैसा ही pages के साथ भी आपको simply publish के सामने immediately के इस option पर click करके उस page को भी schedule कर लेना है उसके लिए इस button पर click करके इस particular preview को देख सकते हैं कि आपका page कैसा देख रहा है कि आपका page एकदम त्यार है ऐसा देखने में अब अपने accordingly इसमें informations को fill up कर सकते हैं लेकिन जो block regarding इसमें मेरी लेकिन जो block regarding training रहने वाले हैं आगे के lectures में cover करने वाले हैं अभी के लिए मैं इस page को publish करता हूँ और publish करने के बाद आप इसमें यह आपसे पूछ लेता है कि are you ready to publish double check your settings before publishing आपकी particular settings जो की pages के साथ already created है सबसे पहले तो आप visibility देख रहे हैं जिसमें publicly आप इसे publish कर रहे हैं otherwise उसे private या password protected भी रख सकते हैं invisibility के बाद publish की जो type है वो immediately कि आप इसे साथ के साथ publish करना चाते हैं otherwise आप इसे यहीं से schedule कर सकते हैं अगर आप इस check mark को off करते हैं तो आपसे यह पूरा का पूरा dialogue नहीं खुलेगा directly आपके page को publish कर देगा मैं शेक्मा को और नहीं रखता हूं यह मुझे double confirmation के लिए मेरे लिए काफी comfortable point है और मैं इसे publish करता हूं publish करते हैं आपका page live हो जाएगा और live होने के बाद आप इसे view करना चाहते हैं तो simply इस link से view कर सकते हैं अगर आप इस link को share करना चाहते हैं तो इस link पर copy करके लिंक को copy करें और copy करके आप इसे particular social media पर या किसी ऐसी site पर share कर सकते हैं जहाँ पर आप उसे promote कर सकते हैं मैं आपक क्लिक करके page को view करता हूं तो मुझे यह कुछ इस तरह का देखता है तो इस तरह से आप एक नई page को create कर सकते हैं तो इस तरह सकते हैं जहां वाँ पर आपक करें कर दो इस तरह कर सकते हैं जहाँ आपक कर दो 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 झाल झाल